अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ना पुलाव ना बिरयानी, आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी जिसको आप एक बार बनाएंगी तो यकीन करें कि बार बार बनाने पर मजबूर हो जाएंगी। इस सर्दियों में आप चाइनीज़ बिरयानी या फिर फ्राइड राइस भी भूल जाएंगे अगर ये रेसिपी एक दफ़ा मेहमानों को या फिर घर वालों को बनाकर खिलाती हैं। इतनी मज़ेदार बनती है कि जो भी खाएगा रेसिपी पूछे बगैर नहीं रह पाएगा। तो किस तरीके से बनने जा रहे हैं रेसिपी आपने देखनी है। रेसिपी पसंद आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस रेसिपी के लिए हमें चावल चाहिए होंगे। तकरीबन तीन कप मैं यहाँ पे बासमती चावल ले रही हूँ जो अमूमन बिरयानी के लिए यूज़ होते हैं। तीन कप, आधा किलो हम चावल ले रहे हैं बासमती। और इसके बाद हमने क्या करना है, इसमें पानी डाल के और चावलों को हमने भीगने से पहले धोना है, उसके बाद नहीं धोना, वरना क्या होता है कि चावल टूट जाते हैं। तो अभी मैं क्या करूँगी कि चावलों को एक से दो मरतबा अच्छे से धोकर साफ़ कर लूँगी। और ये जो साफ़ पानी डाला है बस इस पानी में हम चावलों को तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे। दूसरी तरफ हम यहाँ पे यखनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए खुला सा हम लेंगे पैन और इसी में सारे काम होंगे, बर्तन भी आपके गंदे नहीं होंगे। तो हमने क्या करना है, इस पैन में डालना है चिकन। बोनलेस चिकन है, तकरीबन चार सौ ग्राम मैं इसमें चिकन डाल रही हूँ और ये बिल्कुल छोटी छोटी सी बोटियाँ मैंने इस तरीके से करवाई हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी में तकरीबन छः से सात कप जितना हम पानी डालेंगे। अब इसमें वन टेबल स्पून भर के सिरका डालेंगे, वन टेबल स्पून भर के सोया सॉस डालेंगे, वन टेबल स्पून भर के हम इसमें डालेंगे चिकन पाउडर। इससे ना इसका फ्लेवर बड़ा अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा एक दालचीनी स्टिक छोटी सी हम डाल रहे हैं, पूरी नहीं डाली, आधी डाल रही हूँ। इसके अलावा छोटा तेज़पत्ता और दो बड़ी इलायची। इससे हमारे जो चावल है ना बड़े अच्छे खुशबूदार बनेंगे। हाफ टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे नमक और हाफ टेबल स्पून कुटी हुई काली मिर्च डाल के सबसे पहले इसमें बॉयल आने देते हैं। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो इसको पकने के लिए रख देते हैं। हमने छः कप पानी का डाला था तो यहाँ पे पाँच कप रह जाए। तो यहाँ पे देखें यखनी तैयार हो गई है। तकरीबन छः कप जितना पानी डाला था, अब ये पाँच कप जितनी रह गई है। अब ये छान के यखनी अलग कर लेंगे, चिकन को अलग कर लेंगे। अब यही वाला पैन मैंने दोबारा यूज़ किया है, ठीक है। बर्तन हम यहाँ पे गंदे नहीं करेंगे, थोड़ा सा बस मैंने इसको साफ़ कर लिया है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे, तकरीबन टू से थ्री टेबल स्पून मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। और इसमें हम डाल देंगे अंडे, तकरीबन दो अदद हम इसमें अंडे डालेंगे और वन फोर टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च डाल रही हूँ और एक चुटकी ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ। अच्छा, इस पॉइंट पे अगर आप नमक डालना चाहें तो एक चुटकी आप नमक डाल सकते हैं, मैं भूल गई डालना, तो आप नमक भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे ऑमलेट तैयार करेंगे। ये जो रेसिपी है ना, ये अमूमन शादियों में बनती है और बहुत ही यूनिक रेसिपी है। मुझे जिसने भी बताई मुझे बड़ी अच्छी लगी। मैंने दो से तीन मरतबा ट्राई की और फिर सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूँ। तो यहाँ पे देखें ये ऑमलेट तैयार हो गया है और बस इसको हमने यहाँ पे निकाल लेना है। हो गया। और इसी पैन को यूज़ करते हुए हम इसमें ऑयल मज़ीद डालेंगे। तकरीबन हाफ़ कप जितना मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ, हाफ़ कप या फिर थ्री फोर्थ कप भी आप ऑयल डाल सकते हैं। और वन टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक का पेस्ट को थोड़ा सा हम यहाँ पे करेंगे फ्राई ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें ये बॉयल किया हुआ चिकन जो हमने यखनी के साथ पकाया था ये डाल देंगे। और मीडियम आंच पे हमने चिकन को फ्राई करना है कि हल्का सा इस पर कलर आ जाए, क्योंकि फ्राई हुए हुआ चिकन जो होता है ना इसका टेस्ट बड़ा अच्छा आता है। तो बस हम इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं एक मिनट के लिए। और ये जब इस तरह का हल्का सा कलर इसके ऊपर आ जाएगा, ठीक है, बस हमें इतना ही फ्राई करना था। अब मैं इसमें एक बड़े साइज़ की गाजर, जिसको मैंने छोटा छोटा काटा है क्योंकि गाजर देर से गलती है, तो मैं सबसे पहले गाजर डाल रही हूँ। Half tablespoon chilli hot sauce और one and half tablespoon पिसी हुई हरी मिर्चें और वन टीस्पून नमक, ताकि चिकन में भी थोड़ा सा फ्लेवर आ जाए। और अब हमने बस एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लेना है ताकि ये जो गाजर है ये भी चिकन के साथ अच्छी सी हो जाए फ्राई। ठीक है, बस एक मिनट के लिए हम इसको फ्राई करेंगे। और यहाँ पे अब बड़ी यूनिक सी चीज़ डालेंगे, दूध। अब मेरे पास तीन कप चावल है ना, तो मैं इसमें एक कप दूध डाल रही हूँ, गर्म दूध डाल रही हूँ ताकि ये फटे नहीं। और आप चाहें तो इसमें आधा कप दूध भी डाल सकते हैं। अगर एक किलो की बनाते हैं तो भी एक कप ही दूध जाएगा। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें यखनी। दूध डालने का क्या रीज़न है, जिसकी रेसिपी थी उनसे मैंने पूछा, तो दूध डालने का रीज़न ये है कि इससे आपके चावलों का कलर ख़राब नहीं होगा, बड़ा अच्छा सा निखरा निखरा कलर आएगा और दूसरा बड़ा अच्छा क्रीमी टेस्ट आएगा। तो ये अमूमन शादियों में रेसिपी बनती है तो इसका कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा यखनी की वजह से, और टेस्ट भी बड़ा अच्छा आएगा, तो इस वजह से हमने इसमें दूध डाला है। अब इसमें ना हम सबसे पहले बॉयल आने देते हैं, आंच को तेज़ करते हैं। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे चावल जो हमने भीगने के लिए रख दिए थे। अभी मैंने वो जो पानी था वो गिरा दिया है। आंच को तेज़ करके बस हम इसको पकाएंगे। अच्छा, एक कप दूध और पाँच कप यखनी, तो तीन कप चावलों में हमने टोटल छः कप पानी का यूज़ किया है। एक कप दूध, पाँच कप यखनी। और यहाँ पे देखें पानी ड्राई हो गया है, आंच को हमने तेज़ कर दिया था। जब पानी बिल्कुल ड्राई हो जाएगा इसको कवर करके हल्की आंच पे हम दस से बारह मिनट का दम देंगे, ठीक है, ताकि चावलों में थोड़ा सा दम आ जाए अच्छा सा। तो यहाँ पे देखें जी बारह मिनट हो चुके हैं, चावलों में दम आ चुका है। ढक्कन हटाएंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
और ये देखें कलर चेक करें चावलों का, कितना खूबसूरत कलर आया है। और यखनी की वजह से चावलों का कलर ख़राब नहीं हुआ, तभी हमने इसमें दूध डाला था। अब मेरे पास कुछ सब्जियां हैं, तो क्या क्या चीज़ें जाएंगी मैं आपको बता देती हूँ। दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च, इनको मैंने बारीक काटा है तो शिमला मिर्च जाएगी। इसके अलावा हम इसमें डाल देंगे बंद गोभी, एक बिल्कुल छोटे साइज़ की बंद गोभी थी, छोटा फूल था बंद गोभी का, तो ये भी मैं बिल्कुल बारीक काट के डाल रही हूँ। दो हरी प्याज, उसका ग्रीन वाला पार्ट मैं इसमें डाल रही हूँ, उसको भी मैंने बारीक काटा है। आधा कप बॉयल किए हुए मटर और ये जो अंडा हमने तैयार किया था ऑमलेट, ये इसमें चला जाएगा। हाफ टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे soya sauce, half table spoon सिरका और वन टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च और हाफ टेबल स्पून मैं मज़ीद सिरका डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने वन टेबल स्पून भर के जो है इसमें सिरका डाला है, ठीक है, क्योंकि हमने सिरका पहले यूज़ नहीं किया था। अगर पहले यूज़ करते तो फिर हमारे जो दूध था ना वो फट जाता। अब हम इसको हल्की आंच पे दम पे रखेंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हल्की आंच पे मैंने दम पे रखा था और यहाँ पे देखें जी, ये ज़बरदस्त हमारे यूनिक स्टाइल के फ्राइड राइस या फिर आप इसको चाइनीज़ बिरयानी कह सकते हैं। कलर चेक करें माशाल्लाह से कितना खूबसूरत आया है चावलों का। तो दूध डालने का रीज़न यही था कि हमारे जो चावल है ना इनका कलर ख़राब ना हो यखनी की वजह से, और यखनी की वजह से टोटली डिफरेंट इसका जो है ना वो टेस्ट आएगा। अगर आपने चाइनीज़ बिरयानी खाई है, फ्राइड राइस अगर आपने खाए हैं तो एक दफ़ा ये रेसिपी ट्राई करें, आप दोनों को भूल जाएंगे। ये इतने मज़ेदार बनते हैं। अक्सर ये शादियों पे बनाए जाते हैं। शादियों में अमूमन काफ़ी ज़्यादा मिकदार में चावल बिरयानी बनते हैं, तो इस वजह से उनका जो तरीका होता है ना वो हम जो घर में बनाते हैं उनसे थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो ये जो चाइनीज़ बिरयानी है या फिर फ्राइड राइस है तो थोड़े से अलग स्टाइल में है। बस मैं ये कहूँगी कि आप बनाएं ज़रूर, क्योंकि बहुत मज़ेदार बनते हैं, और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि कैसे बने।